Hello बच्चो, let's see this question, the question says, if there are 250 snails in a pond and within a year their number increases to 2500 by reproduction, what should be their birth rate per snail per year? इस question में बताना है कि अगर यहाँ पे 250 snails पहले थे, अब एक साल में कितने हो गए? 2500 by reproduction, तो हमें बताना है कि what should be their birth rate per snail per year क्या होगा? तो अगर देखते हैं इस question का answer क्या होगा? सबसे पहले जो है इस question में हम बात करते हैं की concept की, की concept में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जानेंगे की birth rate क्या होता है? birth rate जो होती है, इसमें इसको refer किया जाता है rate at which new individual, new जो है individual जो है added होते हैं to a population through reproduction, population इसके द्वारा reproduction process के द्वारा reproduction, so it is typically जो है expressed किया जाता है as the number of birth per individual और per unit of population over specific time और इसे जो है हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं की birth जो है rate क्या होता है? यहाँ पर final जो है increased population, final increased जो है population कितनी है? and initial divided by, divided by initial population, initial population into, into जो है time या कह सकते हैं time period. तो यहाँ पर हमें birth rate निकालना है, तो इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, final increased population को delta n से denote कर सकते हैं, and initial को जो है हम n not लिख सकते हैं, time period को t लिख सकते हैं, तो अगर हम यहाँ पर delta n निकाल दे का अगर कोशिश करें, तो delta n जो है क्या होता है? delta n equals to, यह होता है final, जो है final minus initial, तो final यानि कि जो बढ़के कितना होगे? 2500 और initially कितना था? 250, 250, and यह अगर हम इसको minus करेंगे, तो यह हमारे पास कितना आजाएगा? 2250 और हमारे पास n not यानि कि initial कितना दे रखा है? 250 snails दे रखा है, तो अब हम क्या करेंगे? अगर इस formula में बठाते हैं, तो यहाँ पे पूछा गया कि एक साल बाद यहाँ पे birth rate personal क्या होगा? तो यहाँ पे हमारा time period जो आएगा, time आजाएगा क्या? 1 year, तो अगर हम इस formula में बठाते हैं, तो delta n हमारे पास क्या आगया? 2250, and n not यानि कि initial कितना है? 250, and t क्या हो जाएगा? 1, तो इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, यह हमारे पास आजाएगा 2250, divided by 2, जो है, कितना हमारे पास initial था? यह है 250, तो यहाँ पे हमारे पास कितना आजाएगा? 250 into 1, अगर इसको हम solve करते हैं, तो यह हमारे पास कितना आजाएगा? 9 आजाएगा, तो यहाँ पे अगर option में चले, तो पहला option दे रखा है क्या? 10, यह गलत होगा, क्योंकि यहाँ प यह जो है, इस question का answer होगा, 30, 25 यह गलत होगा, यहाँ पे क्या होगा? गलत क्योंकि यह कितना दे रखा है? 15, so the right answer of this question is option B. Hope you understood it well, best of luck.